हेलो दोस्तों, सोनी की तरफ से एक जबरदस ख़बर आ रही है कि सोनी के होंग गेमिंग कॉंसोल PS4 के 5 साल 7 महीने ही हुए है, भी लॉंच हुए और कंपनी ने 100 मिलियन यूनिट्स बेच दिये हैं पताएगें कि इसके बारे में साथ में बात करेंगे, एमजोन इंडिया में फ्रीडम सेल स्टार्ट करने जा रहा है, आज 8 अगस्त से तो इस तरह की पांच कपर इंग मारी सीटेक पंच के आज के एपिसोड में देख तरी वीडियो लास्त अग मैं वोश्वाग रब दिख म करते हैं, सोनी को लेगे, सोनी का होंग गेमिंग कॉंसोल पीएस ओर जो की जबर्दस पॉपलर कॉंसोल है, गेमिंग कॉंसोल उसका जून 2019 का जो सेकंड कॉर्टर है इस साल का उसकी सेल्स रिपोर्ट आ गई है, और इस साल इस कॉर्टर में कंपनी ने 3.9 मिलियन यूनिट सेल करे हैं, अब कंपनी के लिए एक और खुसकबरी है, जो कि उसने अफिशली एनॉंस किया और अपने कस्टमर्स और अपने फैंस के लिए ठैंक्स भी कहा है, खुसकबरी क्या है कि कंपनी ने बताया है कि उसके 5 साल साफ महिने ही हुए है, PS4 को लांच किये हुए और उस से तीजी से बेचने वाली पहली कंपनी बन गई है दुनिया की, तो ये सोनी के लिए एक नया माइलिस्टों है, जो कि उसने PS4 के तो पार किया है, लेकिन अगली साल 2020 में कंपनी का नेक्स जनरेशन गेमिंग कॉंसोल लांच करने की तैयारी है, ये कॉंसोल जो होगा, वो PS कुछ नया होगा इस गेमिंग कॉंसोल में, नेक्स जनरेशन के, तो इंतजार कीजिए एकली साल का जब सोनी एक नया नेक्स जनरेशन गेमिंग कॉंसोल लांच कर देगी, अब पढ़ते हैं एंगली ख़बर की तरफ, Samsung का Foldable Display Smartphone, Fold X, Galaxy Fold X, कंपनी ने जब से Announce किया है, और पहली बार जब आई थी, तब से डिस्प्ले को लेकर जबरदस्त कंपनी अलवचनाय जेल रही है, कंपनी इसको इंप्रूफ करने के लिए बार बार डेट, जो लांचिंग डेट है, उसको आगे बढ़ा रही है, अभी next हफते ही आई थी नहीं, लांचिंग जेट और अब एक दुबार फिर ये लांचिंग डेट लटकती हुई दिखाई दे रही है, दरसल कंपनी अभी भी फोल्ड एक्स, जो गलेक्सी फोल्ड एक्स उसका फोल्ड डिस्प्ले स्मार्टफोन है, उसकी डिस्प्ले को और भी अभी इंप्रूव करने में लगी हुई है, क्योंकि अभी पूरी तरीके साथ जो उसकी प्रॉबलम थी, वो खत्म नहीं हुई है, तो अब नई जो डेट आ रही है, कि सितंबर में, मिड सितंबर के आसपास में, सैमसंग इस अपने फोल्ड डिस्प्ले स्मार्टफोन को कर सकता है, लेकिन एक प्रॉबलम है, कि सितंबर के बी डिस्प्ले स्मार्टफोन लाँच कर सकती है, सैमसंग, अभी आपको बता दे, तो यह साउथ कोरियन इलेक्रोनिक कमपनी, अभी तीन अपने स्मार्टफोन पर जबर्दस्ती जी से काम कर रही है, वो है गैलेक्सी नोट 10, गैलेक्सी नोट 10 प्लस और फोल्डेबल मिड में फोल्ड एक्स को लेके, वो क्या बाकि में उस तारीक पर यह फोन लाँच हो पाता है, या फिर अभी भी तारीक पर तारीक ही बढ़ती है, अब परते हैं अपने दूसरी ख़बर की तरब यह भी सैमसंग को लेके है, सैमसंग ने इस साल अपनी मिड रेंज स्मार् स्मार्टफोन को लेके, इस साल मार्च में, मार्च 2019 में ही उसने ए सीरीज का 30 A30 स्मार्टफोन लाँच किया था, अब नई ख़बर आ लिए कि इसी को इंप्रूफ करके, सैमसंग A30S के नाम से यह फोन लाँच करने की तयारी कर रही है, पहले जब यह फोन मार्च में अब कमपनी के तयारी है कि इसमें ट्रिपल रेयर कैमरा दिया जाए, फिलाल अभी सेंसर की बात नहीं बताए गई है, अगर हम पुराने सेंसर की बात करें तो इसमें 16 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का आपको कैमरा सेंसर मिल रहा था पहले, अब जो नया इंप्रू अब परते हैं अगली कवर की तरफ, अमेजोन हर साल की तरह इस साल भी इंडिपेंडेंस डे पर फ्रीडम सेल इंडिया में स्टार्ट करने की तयारी कर रहा है, ये सेल 8 अगस्त से शुरू होगी और 11 अगस्त तक चलेगी, लेकिन प्राइम जो सब्सक्राइबर हैं अमेज स्टार्ट होगी सेल, इसके अंदर आपको अगर आप SBI के डेविडिया क्रेडिट कार्ड यूजर हैं तो आपको 10% का instant discount मिल जाएगा, जो अबरॉल अमाउंट पर आपके कार्ड के, उसके लाबा भी HDFC कार्ड, Access Bank कार्ड और ICICI Bank के कार्ड पर भी अलग से discount या offer आपको मि अब आपको बता देता हूं कि इस सेल में आपको mobile accessories, home appliances जैसी clothing अगर अलग अलग discount और offer आपको मिल जाएगे, आपको बता देते कि आखिर इस Amazon Freedom Sale में आपको discount कितना कितना मिलेगा, अगर आप mobile या mobile accessories करीद दने का सोच रहे हैं तो इस सेल में आपको अलग अलग brands पर 40% तक क discount मिल सकता है, अगर आप electronic items खरीदने की सोच रहे हैं तो आपको 50% तक का discount मिल सकता है अलग अलग items पर और अगर आप TV या home appliances लेने की सोच रहे हैं तो आपको 60% तक का अलग अलग brand के अलग अलग products पर discount मिल सकता है, बाकी आप Amazon की site पर जाकर अलग अलग category के products का real में जो actual discount है वो checkout कर सकते हैं और अगर आपको Prime Membership लेनी है यानि कि 7 अगत से ही sale में आपको लेना है फाइदा तो आप जाकर मेरी गुवाले वीडियो देख लीजे कि आप Amazon Prime Membership कैसे ले सकते हैं बिना Amazon की Prime Membership खरीदे हुए और अब चलते हैं अपनी आज की last ख़बर की तरफ, last ख़बर इसमें आपको ये सहुलत देगा कि पहले से जादा Apps आपको एक समय पर डिस्प्ले पर शो की जाएंगी ताकि आपको धेर सारी Apps एक बार में दिखाई दे सकें ताकि गाड़ी चलाते समय आपका जादा ध्यान स्क्रीन पर up and down करते हुए Apps का आइकन को ढूणने में ना गु ना खराब हो साथ में इसमें इस बार जादा बहतर नैविगेशन जादा इनफॉर्मिशन के साथ में दिया गया है और तो और इसमें गूगल असिस्टेंट बैच भी आपको मिलेगा जो कि आपके कैलेंडर आपके न्यूज और जबरूरी डीटेल्स आपको वर्बली बता आपकी सडक से नजर हटाए हुए तो देखते हैं Android Auto Support जो Google का नया आने वाला है उसमें और क्या क्या बहतर फीचर्स होंगे जो की गाड़ियों के और गाड़ियों में यूज किये जाएंगे ताकि ड्राइबर और गाड़ी चलाने वाले को जादा फाइदा हो सके तो यह थ झाल सिन्दाब और